प्रसून जी सवाल ये है कि जमू कश्मीर में होगा क्या? क्या बीजेपी शहादत शहादत कहेगी और पीडीपी कहेगी इन्होंने हमें धोका दिया? हमें लगता है महबुवा मुफ्ती चाहेगी कि वो शहीद कहलाए लेकिन बड़ा सवाल ये है कि हिंदुस्तान की राजनिती में ऐसा मौका आएगा नेहा ये पहली बार देखा जा रहा है टेलिवीजन पे एलान हो रहा है राजपाल के राजभवन में जाकर ये नहीं कहा गय कि हम इस्तिफा वापस ले रहे हैं शिनगर में सरकार बैठी है और दिल्ली में ऐलान होता है और राजपाल के हां वहां की मुक्मंत्री पहुंच जाती है यानि कोई समवाद ही नहीं समवाद हिंता की पहली इस्तिती ये है कि इस्तिफा दिया जा रहा है और सरकार गिराई चल रही है उसको इस बात का हैसास है कि कोई जोड़तोर संभवी नहीं है जब वो बीजेपी के साथ आ चुकी थी वो सीधे इस्तिफा देने चली जाती है यानि राजनेती घटना करम एक लिहास से फुल स्टॉप लगा दिये गए कि वहाँ पर अब चुनी हुई सरकार जंता ने चुना है वो एक हंग एसेंबली वाली इस्तिती ती उसमें दो धुरूफ जो मिले थे नौर्थ और साउथ पॉल वाईसी भी जिक्र कर रहे थे यही शब्द का इस्तमाल मुफ्ति मुहमद सईद ने किया था तो क्या ये एक्सपेरिमेंट कश्मीर के साथ हो रहा था प पहली बार शायद इतिहास में ये भी मौका आया कि चीन के डिप्लोमेसी कहती है कि चीन पाकिस्तान और भारत मिलकर ट्रालेटरली इसके सोचे भारत ने हलाकी इनकार कर दिया लेकिन ये हिम्मत चीन को कहां से आ गई और पाकिस्तान जिस तरीके से युनाइटेड नेशन जाता है चीन समर्थन करता है टेरिजम लगातार उस पार से आ रहा है इसको हर कोई जान समझ रहा है ये सारी इस्तितियों के बीच घाटी की इस्तिती मौझूदा वक्त में अगर इतनी बिगड़ी है तो क्या कोई पॉलिसी है या नहीं है एक बात और हम यहां पर जिक्र क करना चाहेंगे चुकि शामा प्रशाद मुखर जी के जैनती के दिन बीजेपी के अध्यक्ष अमिश्या वहां पर 23 तारीक को जाने वाले हैं शामा प्रशाद मुखर जी की जो लाइन थी वहां नैस्रल कॉंफरेंस की लाइन नहीं है वह पीडीपी की लाइन नहीं है और जिस आर्टिकिल को लेकर और वहां की परिस्तितियों को लेकर एक जंडे को लेकर इन तमाम चीजों का जिक्र करते थे बीजेपी बीते तीन बरस में उन पर खड़ी हो नहीं पाई अब वो शामपरशजाद मुखर जी कुई कश्मीर लाइन का जिक्र भी करेगी तो क्या ये माना जाए कि सरकार गिराना सरकार हटाना या समर्थन वापसी भी लेना एक अब भी कश्मीर को गिनिपिक के तौर पर माना जा रहा है एक एकस्पेरिमेंट किया जा रहा है क्योंकि 2002 में हमें याद है RSS ने पहली बार कहा था कि तीन हिस्सों में हो जाना चाहिए जम्मू, लद्दाक और शिनगर फिर उसके बाद उन्होंने एक फेक पार्टी बनाई थी चुनाव लड़ा था उसको सदस में कोई सीट मिली नहीं थी उसको जम्मू कश्मीर में संग ने एक प्रयास लगतार हो रहा है घाटी को किस रूप में देखा जाओ डेमोकरिटिक सेट अप में यह संभवी नहीं है कि आप प्रेस कोंफरेंस करें और दिल्ली में अलान कर दें और राजिपाल वहां पर तयार बैटा हो कि मुकमंतरी आएंगी और बोलेंगी अब हम वापस हमारा इस्तिफा ले लीजिए यानि समर्थन वापसी का लेटर नहीं गया है यह मजाक नहीं हो तो और क्या है डेमोकरिशी के साथ आपने बहुत बड़ी बात कही कि जमू कश्मीर जैसी जगे को इस प्रदेश को क्या है इस्पेरिमेंट के तौर पर इस्तमाल किया गया है और अब वहां होगा क्या